आपका वकील अंदर जाता है और अगली तारीख ले आता है, या आपको आपके वकील के ऊपर एक परसेंट भी भरोसा नहीं है, या आपको लगता है कि आपका वकील विपक्ष की पार्टी के साथ जाकर मिल चुका है, या आपको लगता है कि आपका वकील सिर्फ आपसे पैसे ले रहा है, बदले में केस के अंदर कोई जोर नहीं लगा रहा है, या आपके पास वकील करने के लिए पैसे ही नहीं है, तो चिंता क्यों करते हो यार? आप खुद तो हो, आप खुद अपना केस लड़ सकते हो। और ये अधिकार आपको खुद भारत सरकार देती है। advocate एक्ट का सेक्शन बत्तीस आपको ये अधिकार देता है कि आपको किसी को पैसे देने की जरूरत नहीं है, किसी के आगे हाथ पैर जोड़ने की जरूरत नहीं है, आप apna case khud लड़िए। बस कुछ शर्तें होती हैं, आप उन शर्तों को पूरा कर दीजिए और आप apna case khud लड़ सकते हैं। और शर्तें बहुत आसान है, देखो आपको बहुत आसान लगेगी, लेकिन ये अधिकार देता कौन आपको? ये अधिकार देता आपको advocate एक्ट का सेक्शन बत्तीस कि आप खुद apna case लड़ सकते हैं अगर आपको किसी वकील के ऊपर भरोसा नहीं है तो। देखो शर्तें क्या है। पहली शर्त तो शर्त तो ये है कि आप पागल नहीं होने चाहिए, यानी कि दिमागी रूप से आप स्वच्छ होने चाहिए, आपको अच्छी खासी समझ होनी चाहिए हर चीज के लिए, यानी कि आप मैच्योर होने चाहिए। पहली कंडीशन तो ये। दूसरी चीज ये है कि आपको इंग्लिश और हिंदी भाषा का अच्छे से ज्ञान होना चाहिए, यानी कि आपको हिंदी भाषा और इंग्लिश भाषा लिखनी भी आनी चाहिए, पढ़नी भी आनी चाहिए और सुननी भी आनी चाहिए। क्योंकि विपक्ष का जो वकील होगा ना, अगर उसको पता लग गया कि आपको इंग्लिश भाषा कम आती है तो इंग्लिश में ही दलीलें देगा और फिर आप ऐसे देखते रह जाओगे ये क्या बोल गया, फिर आप रिप्लाई क्या करोगे। तो इसीलिए कह रहा हूं इन दोनों भाषा का आपको अच्छे से ज्ञान होना चाहिए, क्योंकि विपक्ष के वकील जैसा जिस भाषा का इस्तेमाल कर रहा है आप उसी भाषा का इस्तेमाल करना और उसी में आप उसका रिप्लाई करना और उसी भाषा से आप क्वेश्चन करना। तीसरी जो चीज है, आपको कानूनी भाषा, आपको कानूनी भाषा का अच्छा खासा ज्ञान होना चाहिए। अब ये कौन सी भाषा होती है? ये अलग भाषा नहीं होती है। कानून के अंदर, लॉ के अंदर कुछ शब्द अलग होते हैं, अर्थ तो वही होता है लेकिन शब्द अलग होते हैं। जैसे मैं बताता हूं आपको, एक शब्द होता है उपहति। अब एक नॉर्मल आदमी को इस उपहति शब्द का अर्थ नहीं पता होगा। ये कानून का शब्द है, यानी कि लॉ का एक शब्द है। इसका मतलब होता है किसी को हर्ट करना, चोट पहुंचाना। अगर आपके वकील को पता लग गया कि आपको कानूनी भाषा का थोड़ा कम ज्ञान है तो वो ऐसे ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करेगा और आप वहां पर गूगल पे तो देख नहीं सकते। तो आपको कानूनी भाषा का अच्छा खासा ज्ञान होना चाहिए कि कानून के अंदर कौन से कौन से शब्दों का ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है और उन शब्दों का मतलब क्या होता है, और आप जो कहना चाहते हैं आप भी कानूनी भाषा में क्वेश्चन करें तो बहुत अच्छी बात होगी। अगली जो चीज है, आपको आईपीसी का अच्छा खासा ज्ञान होना चाहिए। देखो है ना आसान, अगर आपको इन सभी चीजों का ज्ञान है ना तो आप apna case khud लड़ सकते हैं, किसी को पैसा देने की जरूरत नहीं है। और आपको अपने ऊपर बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस भी होगा और आप अपने आप के ऊपर बहुत ज्यादा जोर भी लगाओगे, क्योंकि आपको अपना ही केस तो लड़ना है। अगर आपने चूक की तो आप खुद हार जाओगे। तो मेरा मानना तो ये है, अगर कोई इंसान apna case khud लड़ता है ना तो दिन रात एक कर देता है। हाँ, आप किसी दूसरे वकील की हेल्प ले सकते हो, भाई किसी वकील की पांच वकीलों की, दस वकीलों, पंद्रह वकीलों की, जो भी वकील आपको अच्छा लगे आप वहां पर जाके सलाह ले सकते हो। ये भी पूछ सकते हो कि मेरे को क्या क्या क्वेश्चन पूछने चाहिए, कैसे कैसे सबूत पेश करने चाहिए। टोटली आप कोई भी कहीं से भी आप सहायता ले सकते हो। लेकिन अगर आप apna case khud लड़ोगे तो खुद को स्ट्रांग बनाओगे। देखो अगली चीज, आईपीसी का आपको अच्छे से ज्ञान होना चाहिए। आईपीसी होता है इंडियन पिनल कोड। इसके अंदर सेक्शन होते हैं जो अपराध को बताते हैं, अपराध की सजा को बताते हैं कि किस प्रकार का अपराध है और उसकी क्या सजा है, और वो सजा जमानती है या गैर जमानती है, वो जो अपराध है वो संज्ञेय अपराध है या असंज्ञेय अपराध है, इन सभी इसकी आपको अच्छे से जानकारी होनी चाहिए। इसी के साथ आपको सीआरपीसी का भी ज्ञान होना चाहिए। सीआरपीसी क्या होता है? क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। जो कोर्ट, सिर्फ इतना समझ लो कि कोर्ट की भाषा, यानी कि कोर्ट अपना जो काम करती है वो अकॉर्डिंग टू सीआरपीसी करती है। अगर किसी के घर सम्मन भेजना है अकॉर्डिंग टू सम्मन जाएगा, किसी को गिरफ्तार करना है तो सीआरपीसी ऑर्डर जाएगा, अगर आपको अपील करनी है अकॉर्डिंग टू सीआरपीसी होगा। यानी कि आपको सीआरपीसी के सेक्शनों का अच्छे से ज्ञान होना चाहिए। अगर आपकी विपक्ष की जो पार्टी है अगर वो उपस्थित नहीं हो रही, आप सम्मन कैसे भेजोगे? अगर वो सम्मन देने के बाद भी नहीं आए तो आप कैसे एक सौ चौहत्तर का मामला दर्ज करवाओगे? यानी कि इन सभी चीजों का आपको अच्छे से ज्ञान होना चाहिए। इसी के साथ आपको सीपीसी का भी ज्ञान होना चाहिए। सीपीसी का मतलब सिविल प्रोसीजर कोड, जैसे सीआरपीसी, आईपीसी, सीपीसी, इसका भी आपको एक अच्छे से ज्ञान होना चाहिए। देखो दो तरह के मामले होते हैं, एक आपराधिक और एक सामान्य। सामान्य मतलब जिनके अंदर सजा का इतना प्रावधान नहीं होता, जो सिर्फ पैसे वैसे में निपट जाती है, जैसे जमीन जायदाद के हो गए या फिर अपने अधिकारों को लेकर हो गए, तो वो ऐसे मामले होते हैं जैसे सीपीसी। तो इसका भी आपको अच्छे से ज्ञान होना चाहिए, इसके सेक्शनों का आपको अच्छे से ज्ञान होना चाहिए। अगली जो चीज है वो होती है जी एविडेंस एक्ट। एविडेंस एक्ट क्या होता है? सबूत, कि सबूत किसे कहते हैं, सबूत कैसे पेश करते हैं, अगर विपक्ष के वकील ने क्या सबूत पेश किया है उसका रिप्लाई कैसे करते हैं, विपक्ष के वकील ने आपसे क्या सबूत मांगा है वो आप कैसे पेश करोगे, ये सभी चीजें एविडेंस एक्ट के अंदर बताई गई है। और इसके अंदर भी बहुत सारे सेक्शन होते हैं, उनका भी आपको ज्ञान होना चाहिए। देखो अगर आपको ऐसी ऐसी जानकारी है ना तो आप apna case khud जरूर लड़े, मैं तो ये कहता हूँ। लेकिन अगर आपको लगता है कि भाई मेरे से इतना नहीं हो पाएगा तो रिस्क ना ले, क्योंकि विपक्ष का जो वकील है ना वो बहुत स्ट्रॉन्ग वकील है। क्या पता पंद्रह साल का एक्सपीरियंस हो, क्या पता दस साल का एक्सपीरियंस हो, और उससे जीतना है आपको। उससे जीतने का मतलब उससे ज़्यादा नॉलेज लेनी पड़ेगी। अगर आपको अपने आप पे कॉन्फिडेंस है कि मैं उससे ज़्यादा नॉलेज ले सकता हूँ तो आप ज़रूर अपना केस लड़िए। अगली जो चीज़ है वो है आपका अपना खुद का केस। खुद का केस, आपके ऊपर कौन सा केस लगा हुआ है? आपके ऊपर चोरी का मामला है, आपके ऊपर मर्डर का कोई मामला है, आपके ऊपर कोई झूठा आरोप लगा हुआ है, आपके ऊपर कोई घरेलू हिंसा का मामला लगा हुआ है, आपके ऊपर कोई दहेज का मामला लगा हुआ है। सीधी सी बात यह है कि आपके ऊपर कौन सा केस लगा हुआ है उसकी आपको बिल्कुल बारीकी से जानकारी होनी चाहिए। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं बताता हूँ, जैसे आपके ऊपर घरेलू हिंसा केस लगा है तो घरेलू हिंसा एक्ट कब बना, इसके अंदर कितनी धाराएं हैं, इसके अंदर आपके क्या अधिकार हैं, महिला के क्या अधिकार हैं, मजिस्ट्रेट के पास क्या क्या पावर है, आप अपील कैसे कर सकते हो, किस सेक्शन के अकॉर्डिंग आप अपील कर सकते हो। इसी तरह दहेज का केस होता है, दहेज के केस के अंदर दहेज देना भी अपराध, लेना भी अपराध, कैसे लगेगा, कैसे आप अपील करोगे, इन सभी चीजों का आपको नॉलेज होनी चाहिए। खासकर जो केस आपके ऊपर लगा है उसकी तो आपको बिल्कुल बारीकी से जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि आप apna case khud lad रहे हैं। और अगर आपको अपने केस के बारे में जानकारी नहीं है फिर तो देखो विपक्ष का वकील मौका नहीं छोड़ेगा आपको हराने के लिए। तो आपको apna case जो आपके ऊपर जो सेक्शन लगे हुए हैं, चोरी का लगा हुआ है, तीन सौ अठहत्तर लगा हुआ है, तीन सौ नवासी लगा हुआ है, या आप सम्मन पे नहीं पहुंचे, एक सौ चौहत्तर का मामला लगा हुआ है, या आपके ऊपर जो सेक्शन लगे हुए हैं वो जमानती है, गैर जमानती है, संज्ञ है, असंज्ञ, इन सभी चीजों का मतलब आपको बिल्कुल बारीकी से जानकारी होनी चाहिए। सिर्फ इतनी चीजें हैं बस, इनका आपको अच्छे से ज्ञान होना चाहिए। अगर ये चीजें आपको अच्छे से आती है तो आप apna case जरूर लड़े, खुद लड़े। लेकिन अब मुद्दा ये है कि ये अनुमति आपको देगा कौन? आपको कोर्ट के अंदर खुद वकील बनने का कौन अनुमति देता है? तो उसी कोर्ट का न्यायाधीश आपको ये अनुमति देगा कि आप मेरी कोर्ट के अंदर apna case khud lad सकते हैं। लेकिन आप अनुमति कैसे लोगे, अब ये चीज सीख लो। देखो कुछ नहीं करना होता है, दो तरीके होते हैं, एक वर्बल भी होता है, एक नॉन, नॉन वर्बल भी होता है। सबसे बेस्ट होता है वर्बल। एक पेज लीजिए ए फोर साइज का, इधर लिखिए सेवा में, इधर लिखिए मजिस्ट्रेट साहब, जिस कोर्ट के अंदर वो मजिस्ट्रेट है, कोर्ट नंबर पांच है, कोर्ट नंबर दस है, कोर्ट नंबर बारह है, मजिस्ट्रेट, मजिस्ट्रेट साहब कोर्ट नंबर दस, एड्रेस लिखिए जिस शहर के अंदर वो कोर्ट है। सेवा में श्री, अ, महोदय, सविनय निवेदन यह है कि मेरा नाम यह है, इस केस से संबंधित मैं व्यक्ति हूं, मैं वहां का रहने वाला हूं। सविनय निवेदन यह है कि मैं apna case khud लड़ना चाहता हूं, ना तो मैं sarkarivakil चाहता हूं और ना ही मैं प्राइवेट वकील करना चाहता हूं, मैं apna case khud लड़ना चाहता हूं। और ये सभी बातें भी लिखिए कि महोदय मेरे को कानूनी भाषा का अच्छे से ज्ञान है, मेरे को हिंदी और इंग्लिश भाषा का भी अच्छे से ज्ञान है, मेरे को IPC, CrPC, CPC, evidence act और खुद का केस जो हम लड़ रहे हैं मुझे इसके बारे में अच्छी खासी नॉलेज है, लेकिन मैं एक वकील नहीं हूं, लेकिन मुझे अपने आप पर इतना कॉन्फिडेंस है कि मैं apna case khud lad सकता हूं। मुझे ना किसी sarkarivakil की जरूरत है और ना ही किसी प्राइवेट वकील की। तो महोदय मेरे को अनुमति दी जाए कि मैं apna case khud lad सकूं। तो आपको जब भी नेक्स्ट हियरिंग होगी आप apna case khud lad सकेंगे, आपको ये राइट मिल जाएगा उसी मजिस्ट्रेट साहब से। ये होता है जी प्रोसेस, है ना, बिल्कुल आसान। लेकिन अगर आप मेरा सुझाव मांगते हैं इस बारे में तो मैं सिर्फ यही कहूंगा आपको, पहले आप विपक्ष का वकील देखें कि वकील का एक्सपीरियंस कितना है। अगर वकील अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, पंद्रह साल बीस साल, एक्सपीरियंस का मतलब ये नहीं है कि उसने कितने साल निकाल दिए, एक्सपीरियंस का मतलब ये भी होता है कि उसने कितने केस आज तक लिए हैं और कितने उसने जीते हैं, कितने उसने हारे हैं। ये भी एक्सपीरियंस के अंदर आप जरूर देखिए, उसका बायोडाटा निकालिए।
कि आज तक इस वकील ने कितने केस जीते हैं। फिर उससे ज़्यादा आपको नॉलेज लेनी पड़ेगी, अच्छी खासी नॉलेज लेनी पड़ेगी हर चीज़ की, क्योंकि कानून बहुत बड़ा है। बहुत बड़े का मतलब बताऊं कितना बड़ा है, पूरे वर्ल्ड के अंदर अगर सबसे बड़ा कानून है ना तो भारत का है। अब देख लीजिए कितनी बारीकी से चीज़ें इसमें लिखी गई हैं, उन सभी का आपको ज्ञान होना चाहिए। और एक नॉर्मल एक नॉर्मल व्यक्ति को जो सबसे ज़्यादा दिक्कत आएगी ना, वो आएगी यहाँ पर कानूनी भाषा के अंदर। ऐसे ऐसे शब्द आ जाते हैं डियर, कई बार तो हमको खुद को समझ में नहीं आते कि इसका मतलब क्या होता है, इंग्लिश के अंदर भी और हिंदी के अंदर भी, लेकिन वो करनी पड़ती है रिसर्च। तो ये होता है जी अपना खुद का केस लड़ने का तरीका। आप apna case khud lad सकते हैं, आपके पास राइट है, एक पैसा भी नहीं लगता, और सिर्फ शर्त ये है आपको इन चीज़ों का ज्ञान अच्छे से होना चाहिए। तो अगर आपको किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो बेझिझक कमेंट कीजिए, आपको उसी टाइम वीडियो मिल जाएगा। ये अच्छा लगा बुरा लगा मेरे को ज़रूर बताएं, कमेंट करके बताया करो यार, हमको भी अच्छा लगता है। और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं फिर कह रहा हूँ, पहले वकील का बायोडाटा चेक कर ले जो विपक्ष का वकील है, फिर अपना निर्णय लें कि आपको apna case khud लड़ना है या आपको वकील करना है। तो thank you, thank you so much.